हाई गाइस वेलकम इस यूर समीर गोली सर विद्धन अधर शॉट लेक्चर ऑन नाइट्रोजन नाइट्रोजन बजारा बड़ा शरीफ आत्मी होता है जो कोई ऐसी हाय तो पानी है बहुत प्यारी सी चीज होता है नाइट्रोजन का सिंबल होता है पिटा एन भाई साब का अ बनाई तो क्योंकि साथ एलेक्ट्रोंज है पहली चल में तो दो एलेक्ट्रोंज आ गए अब तूसरी चल में आ जाते हैं पाँच एलेक्ट्रोंज एल चल में चाहिए होते हैं आठ इनके पास होते हैं पाँच मतलब इनको तीन और चाहिए होते हैं और जिसको तीन और चा नाइट्रोजन का दर्द कौन समझता है ये एक और नाइट्रोजन को बुलाता है और उसे बोलता है भाई तेरा क्या दर्द है वो कहता है मुझे तीन चाहिए ये कहता है मुझे भी तीन चाहिए तो तू मेरे तीन ले ले मतब शेयर कर ले और जितने मैं तेरे शेयर कर रहा ह तो nature में nitrogen मिलता है हमारे बच्चों N और N के बीच में आता है one pair के लिए एक डंडा दूसरे pair के लिए दूसरा डंडा और तीसरे pair के लिए तीसरा डंडा और compound का जो formula बन जाता है को बन जाता है N2 नेचर में nitrogen मिलता है N2 की form में और क्योंकि ये electrons को share करता है तो this is a characteristic property of a non-metal प्लस ये gaseous state में होता है ये थोड़ा सा unreactive है जादा react नहीं करता कुछ लोग होते हैं उन्हें पता यार हमें जो चाहिए वो मिलना नहीं है शान्ती से जिंदगी अराम से जीते रहो चलने दो that is nitrogen इसी लिए unreactive है तो इसको packaging वगएरा food packaging वगएरा में बहुत यादा use किया जाता है food packaging में आप ये जो ruffle lace cracks ये जितने भी खाते हो अटरम शक्रम जो चीजे खाते हो इन सब के अंदर जो gas भरी होती है वो nitrogen होती है ये किसी के साथ जादा तर react नहीं करती है आपके food को spoil नहीं करती है ये तो nitrogen है अब हलका सा nitrogen के बारे में तोड़ा extra मेरे तो मन करता है बस electron हो चार और पांच nitrogen की शादी कराते हैं hydrogen से अगर आप मेरे चोटे चोटे लेक्चर सुन रहे हो तो hydrogen helium, lithium, beryllium, boron, carbon छे lectures में दे चुका हो अब ये सात्वा लेक्चर है तो nitrogen ने बुलाया hydrogen को hydrogen cool, हलका, शान्त बंदा उसके पास आया hydrogen ने का भाई मुझको तो एक electron चाहिए तेर को तीन चाहिए, मुझको तो एक चाहिए, nitrogen ने का ठीक है भाई, शान, भीम, शान, तुझे एक चाहिए, तू एक share कर ले, इस condition पे, कि मैं भी तेरा एक तो share कर सकता हूँ ना, इसने का okay, अब ध्यान से देखना, nitrogen के पास पांच थे, एक hydrogen से आ गया, छे का जुगाड ह हो गया, problem पूरी तरह solve नहीं हुई, but problem थोड़ी कम हो गया, problem solve किसकी हुई, hydrogen की, hydrogen को एक चाहिए था, वो इसने nitrogen के ताथ share कर लिया, अब nitrogen ने hydrogen को कहा, यार अपने एक और hydrogen को तो बुला दे, उसको भी मैं एक electron share करवा दूँगा, उसे भी करवा दिया, यार एक और hydrogen को तो उसे भी बुला दिया, उसे भी एक share करा दूँगा, और इसी बहाने उसने देखा, कि मेरे भी outermost में 8 electron बनाएंगे, और अगर मैं इसको देखूं तो ये N, ये one pair के लिए H आया, second pair के लिए H आया, और third pair के लिए H आया, यहाँ पर अगर किसी को jealousy हुई है, इन उनों को हु बोलते हैं, shared pair, ये वले electrons होते हैं, shared pair, या बड़ी 11-12 में पढ़ोगे, loan pair और shared pair आपस में एक दूसरे को repel करते हैं, इसलिए ammonia का structure, ये जो compound बनाएं, ये बनाएं NH3, इसको बोलते हैं ammonia, ये आप अगर public toilets वगारा में एक अलग सी smell जो आती है, वो इस से मिलती जुलती होती है, this is electron dot structure of ammonia, पढ़ा मैं nitrogen रहा हूँ, मैंने थोड़ा बहुत nitrogen को आगे घीच दिया और उसका compound बना दिया, तो यहां nitrogen हम खतम करेंगे, कल हम बात करेंगे oxygen की, oxygen की धन्यवाद,